नमस्कार, आप देख रहे हैं बिज़ तक, मैं हूँ रजत देवगन। आज मार्केट्स पे बेहद उठापटक देखने को मिली। देखिए, शुरुआत तो ठीक थी, निफ्टी 18,134 पे ओपन हुआ और यही आज के दिन का हाई लगा, लेकिन उसके बाद ट्रेडर्स मूड में नहीं थे क्योंकि बहुत बड़ी तेज़ी बनाए। लगातार दो घंटे बिकवाली हुई और हम 18,000 के लेवल के बेहद करीब पहुँच गए। एक बार तो लगा था कि आज 18,000 के लेवल को संभाल लेंगे, निचले स्तरों से कुछ खरीदारी हो जाएगी और 18,124 तक भी पहुँच गए थे दिन के दौरान दोबारा, लेकिन आज के दिन का हाई ना टूटना तकनीकी रूप से एक दिक्कत भरा साबित हुआ और ऊपरी स्तरों पे हो गई बिकवाली। वन वे ट्रैक पे अंतिम दो घंटे में मार्केट टूटा है। नतीजा ये कि 18,000 के लेवल पे बंद हुए हैं 17,999 पे, 110 अंक गिरकर निफ्टी। सेंसेक्स में तीन सौ छियानवे अंकों की गिरावट देखने को मिली है और एक परसेंट की गिरावट यानी कि तीन सौ पचानवे अंक कमजोर हुआ है बैंक निफ्टी। बैंक से तो वैसे भी सहारा नहीं हुआ है। तो साफ तौर पे एक ट्रैप था, अच्छी खरीदारी के संकेत जो मिल रहे थे वैसा हुआ नहीं और ऊपरी स्तरों पे हो गई बिल्कुल मुनाफा वसूली, यानी उल्टा पड़ गया बाजार। जो आज गेनर्स थे उसमें ऑटो शेयर्स शामिल थे। साफ तौर पे ऑटो शेयर्स अगर आप निफ्टी के कंपोनेंट्स देखेंगे तो चार जो शेयर्स हैं टॉप के वो ऑटो ही हैं। Maruti Suzuki, M N M, Tata Motors, Hero MotoCorp, जिसमें मारुति सुजुकी सात परसेंट से ज़्यादा चढ़ता हुआ नजर आया। इसके अलावा निफ्टी लूजर्स में Shree cement, Reliance industries, Hindalco, S B I और टाटा कंज्यूमर शामिल थे। यहाँ पर दबाव देखने को मिला। रिलायंस आज शुरुआती सत्र में बहुत कमज़ोर हो रहा था। अच्छा, ये ऑटो शेयर्स ही क्यों? क्योंकि आज दिन नाम था ऑटो और ऑटो एंसिलरी स्टॉक्स का। हुआ ये कि मॉर्गन स्टेनली का एक नोट आ गया जिसमें उन्होंने कहा कि जो chip shortages, semiconducting conductor shortages हो रही हैं वो अब हो सकता है कि कम होती हुई नजर आएँ, खासतौर से जो मलेशिया से एक्सपोर्ट होते हैं। तो ये एक बड़ा ट्रिगर बन गया और पूरे ही ऑटो एंसिलरी स्पेस में खासतौर से जो स्टॉक्स हैं जैसे कि Bharat Forge, Suprajit engineering, Motherson Sumi, Varroc engineering, Mahindra C I, Subros, Bosch, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जहां पर जमकर एक्शन हुआ, अच्छी तेज़ी बन गई। और ऑटो स्टॉक्स में ऑलरेडी बता ही चुका हूं कि अच्छी तेज़ी में थे। Maruti, M N M, Bharat Forge, Tata Motors, Hero MotoCorp, इन तमाम स्टॉक्स में आज के सत्र में अच्छी तेज़ी के साथ हुआ है कामकाज। जो दूसरे अन्य सेक्टर्स है जहां पर कोई बहुत बड़ी चाल तो नहीं बनी, लेकिन फिर भी ठीक है, इस गिरते बाजार में अच्छे ट्रेड हो रहे थे। उसमें IT sector शामिल, शामिल था जिसमें Coforge, Tech Mahindra, L N T Infotech, Mphasis, Mindtree जैसे जो स्टॉक्स थे वहां पर आज खरीदारी हो रही थी। लेकिन नेगेटिव बायस, गिरावट ज़्यादा सेक्टर्स में देखने को मिल रही थी। प्रबल हैं बैंक्स, चाहे वो सरकारी ले ले या फिर निजी क्षेत्र के बैंक्स, ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली, बिकवाली हो रही है। पीएसयू बैंक में एसबीआई आज ढाई परसेंट टूटा, यूनियन बैंक में चार परसेंट से ज़्यादा की गिरावट, जे एंड के बैंक में तीन परसेंट, केनरा बैंक में भी तीन परसेंट, बैंक ऑफ इंडिया भी आज कमज़ोर होता हुआ नजर आया। और जो निजी क्षेत्र के बैंक्स हैं उसमें Federal Bank, IndusInd, I D F C First, I C I C I Bank और एक्सिस बैंक जैसे जो स्टॉक्स थे वहां पर आज के सत्र में मुनाफा वसूली होती हुई नजर आई। Oil and gas shares lead कर रहा था गिरावट को रिलायंस इंडस्ट्रीज, जो लगभग तीन परसेंट टूटा। इसके अलावा ऑयल मार्केटिंग कंपनीज कमजोर थी, एच पी सी एल चार परसेंट, बी पी सी एल डेढ़ परसेंट और आई ओ सी में भी वीकनेस देखने को मिली। अच्छा, खबर ये भी आ गई कि सीमेंट की बोरी के जो दाम है पंद्रह रुपये घटे हैं दिल्ली की मार्केट में, उसका असर आज सीमेंट स्टॉक्स पे देखने को मिला, जिसमें श्री सीमेंट तीन percent, A C C Bharat, Dalmia Bharat, Ambuja cement और अल्ट्राटेक सीमेंट जैसे जो स्टॉक्स हैं वहाँ पर भी आज के सत्र में गिरावट देखने को मिली। फार्मा एक और तबका जो आज के सत्र में कमज़ोर था, जिसमें Glenmark, Gland, Cadila, Ipca labs, Granules और नेटको फार्मा जैसे जो स्टॉक्स थे वहाँ पर आज के सत्र में कमजोरी देखने को मिल रही थी। अच्छा, कुछ खबरों का असर था। एक शेयर है Macrotech developers, in fact Lodha developers जिसे हम पहले कहते थे, वो आज शेयर्स लगभग दस परसेंट उछल गया, क्योंकि यहाँ पर क्यूआईपी को अच्छा रिस्पांस मिला है जो हाल फिलहाल में कंपनी ने लॉन्च किया है, उसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट मैक्रोटेक डेवलपर्स को देखने को मिला और गिरते बाजार में दस परसेंट ऊपर ये स्टॉक साबित हुआ। पूनावाला फिनकॉर्प बाजार बंद होने से पहले यहाँ पर बल्क डील्स होती हुई नजर आई, लगभग तीन सौ करोड़ की ब्लॉक डील्स हुई थी, उसका असर देखने को मिला, पाँच परसेंट ये स्टॉक चढ़ा। और कोफोर्ज, खबर यहाँ पर यह है कि हो सकता है कि एडीआर लिस्ट करवाते हुए नजर आए अमेरिकन मार्केट पे, तो उसका असर कोफोर्ज पे आता हुआ नजर आया, लगभग चार परसेंट स्टॉक तेज। पर अगर आप मोस्ट एक्टिव स्टॉक्स देखेंगे वॉल्यूम वाइज और वैल्यू वाइज, तो आपको टाटा मोटर्स दिखाई देगा एक तो यहाँ पर दो हज़ार नौ सौ करोड़ के आसपास का कामकाज, मारुति सुजुकी दो हज़ार अस्सी करोड़ का कामकाज, तो ऑटो कंपनियां तो तेज थी ही। इसके अलावा हाल की लिस्टिंग पीबी फिनटेक यानी कि पॉलिसी बाजार, यहाँ पर भी एक हज़ार नौ सौ बावन करोड़ का कारोबार हुआ। और जोमैटो आज दबाव में था, लेकिन एक हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ का कारोबार। मिड कैप गेनर्स थे जहाँ पर अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही थी। इधर टीवी टुडे, ये मैं आपको बता दूं कि जो आप चैनल देख रहे हैं डिजिटल चैनल, ये टीवी टुडे ग्रुप का ही हिस्सा है। टीवी टुडे आज सत्रह परसेंट तेज़ होता हुआ नजर आया। ग्रीव्स कॉटन में ग्यारह परसेंट तेज़ी, इंगरसोल रैंड नौ परसेंट तेज़, थर्मैक्स, स्पाइस जेट जैसे जो स्टॉक्स है वहाँ पर नौ परसेंट की तेज़ी मिली। ये एविएशन स्टॉक्स बहुत एक्टिव हो गए हैं मार्केट पे और स्पाइस जेट ने तो आज कमाल कर दिया गिरते मार्केट में, नौ परसेंट की तेज़ी स्टॉक में दिखाई दी। V S T Tailors, Voltamp, T C N S brands और वाटेक वबाग, यहाँ पर भी अच्छी तेज़ी बनी, लगभग सात से आठ परसेंट के आसपास की। वाटेक वबाग पे इनफैक्ट एक ब्रोकिंग रिपोर्ट भी आई थी सुबह, नोमुरा की रिपोर्ट थी, जिनमें उन्होंने बाय मेंटेन किया था और टारगेट समझ रहे थे कि पाँच सौ इक्यासी वाटेक वबाग का टारगेट हो सकता है। बावन हफ्ते का उच्चतम स्तर कुछ स्टॉक्स ने लगाया आज गिरते बाजार में, उसमें बीएसई लिमिटेड पिछले कुछ दिनों से बहुत एक्टिव है stock, Thermax, Ingersoll land Rand, T C T C N S clothing, इसके अलावा फिनोलेक्स केबल्स, सुप्रजीत इंजीनियरिंग, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जहां पर आज बावन हफ्ते का उच्चतम स्तर लगा है। अब आईपीओ मार्केट की बात करें तो हाल फिलहाल की लिस्टिंग के रिटर्न्स देख लेते हैं। सबसे पहले पीबी फिनटेक यानी कि पॉलिसी बाजार आज भी ग्यारह परसेंट ऊपर और सिगाची इंडस्ट्रीज यहाँ पर भी पाँच परसेंट के रिटर्न मिलते हुए नजर आए। आईपीओ का दूसरा दिन था टार्सन्स प्रोडक्ट्स का और ये छोटा इशू है हालांकि, लेकिन साढ़े तीन गुना से ज़्यादा सब्सक्राइब हो चुका है। और कल इंपॉर्टेंट रहेगा Go Fashion का आईपीओ खुल रहा है, मच अवेटेड आईपीओ है, सत्रह से बाईस नवंबर तक ये खुला रहेगा। और इनफैक्ट ये एक हज़ार तेरह करोड़ रुपए कंपनी की जुटाने की योजना है फ्रेश प्रोसीड्स और ओएफएस के जरिए। प्राइस बैंड छः सौ पचपन से छः सौ नब्बे रुपये रखा गया है। तो देखते हैं इसको कैसे रिस्पॉन्स मिलता है। Go Fashion women wear brand से जुड़ी कंपनी है।
अब तकनीकी रूप से मार्केट कैसा लग रहा है? देखिए, हम बार बार यही कह रहे थे कि बाज़ार में 18,000, 17,900 निचला स्तर एक रेंज जो पकड़ रहा है, 17,900, 18,000 नीचे और ऊपर 18,230 से लेकर 18,350 की पकड़ रहा है। आज भी आप पैटर्न देख लीजिए, हम 18,230 के करीब ही नहीं पहुंच रहे हैं। तो अब इसी को रेजिस्टेंस मान लीजिए, इस हफ्ते 18,230 के लेवल को ही क्रॉस नहीं कर रहे हैं हम, तो ये हो गया एक बाधा। 18,210 मेरे ख्याल से इस हफ्ते का हाई अभी तक लग चुका है। और नीचे अब क्योंकि हम 18,000 के लेवल पे हैं तो 17,900, 17,950 ये इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे। जब तक प्रोटेक्टेड रहे तब तक ठीक है। निचले स्तरों से फिर से खरीदारी हो सकती है क्योंकि हम इस रेंज के निचले हिस्से पे हैं। हो ही यही रहा है मार्केट में, बाय एंड डिप्स की मार्केट है, निचले स्तरों पे आती है खरीदारी और थोड़े बहुत गेंस के बाद ट्रेडर्स एकदम से मुनाफा वसूली करते हुए नजर आते हैं। तो अभी भी निचले स्तरों से कुछ उम्मीद है कि अगर अंतर्राष्ट्रीय संकेत सुधर जाएं तो एक्सपायरी से पहले कुछ कवरिंग, कुछ खरीदारी ज़रूर मार्केट्स पे देखने को मिले। तो ये तो था मार्केट का पूरा रिकैप, लेकिन BizTak का ये नया लुक आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। धन्यवाद।